विपक्ष के तमाम बड़े नेता आरोप लगा रहे हैं कि उनके फोन की रिकॉर्डिंग चेक हो रही है, उनके मोबाइल को हैक किया जा रहा है। दरअसल दो दिन पहले किसी तरह के मैसेज आईफोन पर आए थे और सोचिए अब खबर सामने आ रही है, मैंने उसको गंभीरता से नहीं लिया था, वो मैसेज मेरे भी आईफोन पर आया था, आईफोन 16 प्रो, और मैं दंग रह गया था। ये वो फोन है, सोचिए आईफोन का ये फोन है, आप सब जानते होंगे जो आईफोन चलाते हैं, ये वो फोन है जिस पर मैसेज आया था। अब जाकर ये मामला बवंडर तूल पकड़ता जा रहा है। तो क्या 2024 से पहले कौन-कौन नेता जाएगा जेल? अरविंद KEJRIWAL को 2 नवंबर को पूछताछ के लिए बुलाया गया है, तो क्या उनकी गिरफ्तारी होगी और क्या है इसके पीछे 2024 का प्लान? नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. तमाम विपक्षी नेता जिसमें mahuamoitra हैं, अखिलेश यादव हैं, तमाम पत्रकार हैं, और सोचिए मेरे फोन पर मेरे जैसे मामूली यूट्यूबर, मुझे नहीं पता, चलो अच्छा लग रहा है कि मैं भी कम से कम उस लिस्ट में हूं जिसको इस तरह के मैसेज आए थे कि ये स्टेट स्पॉन्सर्ड हैकर जो है वो आपको हैक कर रहे हैं। तो क्या यही है? मैं पिछले पांच सालों से आप लोगों को कह रहा हूं गुजरात मॉडल। मैं एक बार अहमदाबाद में गुजरात भवन है एक, जहां गुजरात सरकार का है, वहां बैठा हुआ था। मेरे एक दोस्त हैं, पत्रकार हैं पटेल जी, उन्होंने कहा कि shambhu जी आप गुजरात में हैं, यहां सरकार को पता है। तो मैं दंग रह गया। मैंने कहा क्या बात कर रहे हैं आप, ये संभव है? तो हाँ बिल्कुल, ऐसा यहां हर आने वाले शख्स पर नजर रखी जाती है। और बाद में जैसे जैसे अमित शाह मोदी की सरकार बढ़ती गई, ये अंदाजा होता चला गया और यही अब सामने आ रहा है कि कोई भी बिना जांच के बाहर नहीं है। इसलिए दीपक शर्मा ने लिखा है कि जिसको माया और मोह होगा वो उसको ये सरकार छोड़ेगी नहीं। तो सवाल है कि क्या 2024 से पहले चुनाव नहीं होगा? क्या लोग जेल में डाले डाल दिए जाएंगे? सोचिए लालू यादव के साथ भी यही हुआ था, उनको भी इसी तरह से जेल में डाल दिया गया था। अब arvindkejriwal को बुलाया जा रहा है। वहीं आज टीडीपी नेता चंद्रबाबू नायडू को जमानत मिल गई है, लेकिन rahulgandhi ने आज फिर से बोला है। राहुल, सोचिए लगातार कोशिश कर रही है कांग्रेस कि rahulgandhi अपने आप को मोदी के खिलाफ सबसे बड़ा क्रूसेडर प्रोजेक्ट करे। rahulgandhi कह रहे हैं कि मेरा फोन ले जाइए, मुझे डर नहीं लगता है, मैं आपसे लड़ रहा हूं। तो क्या आरएसएस जानबूझकर rahulgandhi को प्रोजेक्ट कर रही है? सोचिए, rahulgandhi और सोनिया गांधी को ईडी ने जब सम्मन भेजा था, इनको कुछ नहीं हुआ। सवाल है कि इसी तरह से जब यूपीए 2 की सरकार थी और तमाम दलित पिछड़े नेताओं को जेल में डाल दिया गया था, कनिमोरी ओबीसी थी, ये राजा दलित थे, उनको जेल में डाल दिया गया था, नतीजा कुछ नहीं निकला, सब ढाक के तीन पात है। तो सवाल है कि सरकार चाहती क्या है? क्या सचमुच नेताओं के फोन टैप हो रहे हैं? mahuamoitra को लेकर जिस तरह से खबरें बन रही है तो साफ है कि उनको सबसे ज्यादा टारगेट किया जा रहा है।
तो सरकार का यही है, गुजरात मॉडल कम से कम विकास में क्या है वो तो आप लोग बताइए, लेकिन सरकार की निगरानी में सब है, ये तो खुलासा अब हो चुका है। अखिलेश यादव ने भी एक ट्वीट किया है कि देखिए सरकार को जनता की बात सुननी चाहिए, नेताओं की बात नहीं सुननी चाहिए। वही अरविंद KEJRIWAL को लेकर कयास लगाए जा रहे हैं कि अरविंद KEJRIWAL की गिरफ्तारी हो सकती है, उनको इस्तीफा देना पड़ेगा। ऐसे में अगर उनकी गिरफ्तारी होती है तो अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। तो अरविंद KEJRIWAL की पार्टी के चार बड़े नेता अगर गिरफ्तारी हो जाते हैं, तीन बड़े नेता उनके गिरफ्तार हैं। डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया जो थे, उसके बाद सत्येंद्र जैन जो उनके फाइनेंस मिनिस्टर थे, उसके बाद उनके सांसद संजय सिंह गिरफ्तार हैं। अब अरविंद KEJRIWAL से पूछताछ होगी तो कयास लगाए जा रहे हैं कि गिरफ्तारी होगी। वैसे रविशंकर प्रसाद ने कही दिया है, तमाम bjp के प्रवक्ता बोल रहे हैं, इसका मतलब इनको पता होगा पहले से कि गिरफ्तारी होगी। तो मान के चलिए कि अरविंद KEJRIWAL की भी गिरफ्तारी होगी। लेकिन सवाल है कि अगला नंबर किसका, क्या लालू यादव की जमानत को खत्म कर दिया जाएगा? और सवाल है कि कांग्रेस नेताओं पर क्यों कार्रवाई नहीं होती है, कांग्रेस का कोई नेता क्यों नहीं bjp के द्वारा गिरफ्तार किया जाता है? ये सबसे बड़ा सवाल है जो लोग पूछ रहे हैं। लेकिन फोन टैपिंग को लेकर साफ है कि फोन टैपिंग के मैसेज तो मुझे भी आए हैं, तो क्या सरकार सबका फोन टैप करे? लेकिन सांच को आंच क्या, डरना क्या है? इसलिए लोग कुछ तंज कर रहे हैं कि क्या इसी वजह से mahuamoitra की जो दोस्तों के साथ फोटो था वो उनके आईफोन से तो नहीं हैक किए गए थे, नहीं लीक किया गया था? ये भी लोग पूछ रहे हैं। शशि थरूर की भी फोन चेकिंग हो रही है, अखिलेश यादव है, mahuamoitra है, प्रियंका चतुर्वेदी है, पवन खेड़ा है, ये तमाम वो नेता हैं। पत्रकारों में कौन लोग हैं वो सामने आके कहे मेरे पास तो ऐसा मैसेज आया था, लेकिन मैं तो आईफोन का वैसे भी कम ही इस्तेमाल करता हूं, ये तो मैं वीडियो बनाने के लिए या भाषण रिकॉर्ड करने के लिए, ये तो मेरे लिए सिर्फ एक कैमरा मात्र है। तो सोचिए किस तरह से, आ, किस तरह से 2024 से पहले जो कयास लगाए जा रहे हैं कि कई सारे मुख्यमंत्रियों को जेल में डाला जा सकता है, कई सारे विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार किया जा सकता है, लेकिन सब कुछ टिका हुआ है तीन रा-, पांच राज्यों के चुनाव पर। दिलीप मंडल ने एक बड़ा पोस्ट लिखा है जिसका एक बड़ा मतलब है। वो लिखते हैं कि अगर, अगर कांग्रेस इन तीन राज्यों में चुनाव हार गई तो दो तरह के नुकसान होंगे। एक तो 2024 में इंडिया गठबंधन मजबूत हो जाएगा और वहीं ओबीसी का मुद्दा बहुत ज्यादा हाईफाई तरीके से उठेगा क्योंकि ओबीसी से bjp को डर हो जाएगा। तो सोचिए किस तरह से फोन विवाद को लेकर, लेकिन एएनआई को लेकर भी सवाल उठे। एएनआई ने शुरू में इसको कहा था कि सब अफवाहबाज है, उसके बाद खुद, खुद उसके बाद एप्पल ने सफाई दी है कि हम इसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं दे सकते हैं क्योंकि ये स्टेट स्पॉन्सर्ड है। तो क्या ये दबाव है? ये बात तो सही है कि अब सोशल मीडिया को कंट्रोल करने की कोशिश हो रही है।
लोग इमरजेंसी के आरोप लगा रहे हैं कि हम लोग इमरजेंसी के दौर में घुस गए हैं। और सबसे बड़ी बात है कि नेता चूंकि आपस में बटे हुए हैं, लेकिन अरविंद KEJRIWAL 2 तारीख को भारत की राजनीति बदल जाएगी। अगर अरविंद KEJRIWAL की गिरफ्तारी होती है तो यकीन मानिए 2024 के बाद कुछ और बड़े नेता की भी गिरफ्तारी हो सकती है। लेकिन एक बात तो मानना पड़ेगा कि लगातार इस तरह के जब घटनाएं होती है तो उस नेता की पॉपुलैरिटी जरूर बढ़ जाती है। अभी bjp समर्थक तो इसका समर्थन करते हैं इस तरह की कार्रवाई के, लेकिन जो bjp विरोध वोट है वो उस शख्स को ज्यादा ईमानदार का सर्टिफिकेट देने लगती है जो शख्स जो है जिस पर इस तरह की कार्रवाई होती है। तो फोन टैपिंग को लेकर पूरा मामला जो है सामने है, बवंडर मचा हुआ है और सवाल है कि फोन टैपिंग, अ, सरकार क्यों करवा रही है, इस तरह की चीजें होती रही हैं। वही अरविंद KEJRIWAL को नोटिस दिया गया है, तो ये भी सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है और मैं इसीलिए कह रहा हूं। वहीं ईरान की खबर, अ, अ, ईरान, रूस और आपको बता दें कि जो चाइना है वो लगातार हमले की फिराक में है, ये सबसे बड़ी खबर है। लेकिन सोशल मीडिया पर आज भारत में जो सबसे ज्यादा वायरल खबर है, फोन टैपिंग का मामला जो है वो प्राइम टाइम में चल रहा है और लगातार जो लोग हैं वो सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर फोन टैपिंग की वजह क्या है। अखिलेश यादव ने लगातार ट्वीट किया है, जो सबसे बड़ी खबर है फोन टैपिंग को लेकर उनका जो ट्वीट है वो ज्यादा वायरल हो रहा है। और सोचिए किस तरह से जो राजनीति है वो अपने स्वभाव पर है। एक तरफ 5 राज्यों का चुनाव है, उसमें भी bjp को इसका नुकसान हो सकता है। तो ये भी सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा वायरल खबर है। आप लोग को क्या लगता है, क्या अरविंद KEJRIWAL की गिरफ्तारी होगी और अरविंद KEJRIWAL के बाद अगला नेता कौन, किसकी बारी आने वाली है? ये भी बड़ा सवाल है जो लोग पूछ रहे हैं कि क्या अरविंद KEJRIWAL की गिरफ्तारी होगी। bjp के तमाम प्रवक्ता नेता तो कह रहे हैं, ये वो मिसाइल देखिए। अब, अब आपको ले चलते हैं इजराइल फिलिस्तीन, ये वो मिसाइल है जिस तरह की मिसाइलों की तैनाती की कोशिश हो रही है। इसका मतलब है कि लगभग ये तय हो चुका है कि चाइना और इन सब लोगों ने हथियार देना शुरू कर दिया है और अगर इस तरह की चीजें होती है तो विश्व युद्ध छिड़ जाएगा देश में। और फिलहाल रूस, चीन और ईरान जो है वो एक साथ खड़ा है। तो ये सबसे बड़ी खबर है। फोन टैपिंग को लेकर अखिलेश यादव ने भी हमला बोला है, हंगामा कटा हुआ है, फोन टैपिंग चल रहा है और सवाल है कि अगर फोन टैपिंग चल रहा है तो क्या यह संसदीय है, कानूनी है, लोग सुप्रीम कोर्ट जाएंगे? ये सबसे बड़ा सवाल है जो लोग पूछा जा रहा है। वहीं ईरान फिलिस्तीन को लेकर एक सोशल मीडिया पर जो खबर चल रही है कि फिलिस्तीन मुजाहिदीन एक सुरंग से निकले और गाजा में 35 इजरायली सैनिकों को घात लगाकर हमला किया, जिससे इजरायली मारे गए और घायल हो गए। यह भी सोशल मीडिया पर है। वहीं अमेरिका के एक नौसैनिक ने कहा है कि जब मैं इजराइल में लड़, फिलिस्तीन में लड़ रहा हूं तो मुझे लगता है कि एक एक हजार एक सैनिक इस फिलिस्तीनी एक हजार के बराबर है। और इजराइल इज रियल टेररिज्म, ये भी सोशल मीडिया पर आज की सबसे ज्यादा वायरल तस्वीर है जो ग्लोबली ट्रेंड कर रही है। तो भारत के लिए सबसे बड़ी खबर है कि किस तरह से आ, सोचिए किस तरह से अरविंद KEJRIWAL को क्या गिरफ्तार किया जाएगा और अगली बारी किस नेताओं की होगी, और भारत में जो नेताओं के फोन टेप हो रहे हैं उसको लेकर बवाल कटा हुआ है। क्या लगता है, लोग कह रहे हैं कि 2024 आते आते दर्जनों नेताओं को जेल में डाल दिया जाएगा, इस तरह की आशंका जताई जा रही है। आपको क्या लगता है, क्या ये bjp कर पाएगी? आपकी प्रतिक्रिया बहुत जरूरी है। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।